मादवना समाचार उपर नजर करीशू अफगानिस्तान ना विद्यार्तियों हाल बैना ओथार हेट हड़ जिवी रहाँचे गांदी नगर FSL उनिवर्सिटी माँ अफगानी विद्यार्तियों बने छे त्यार ते ओए मंतवे न्यूस साथे खास वाच्चित करीशू अफगानिस्तान नथी जवा मांगता विद्यार्तियों तालिबानियों पर ते ओने बरोसों नदी त्यार बारत मां महिलाओ सुरक्षित छे एंजणागी रहाँचे अफगानी विद्यार्तियों अफगानिस्तान मां ते ओनों परिवार छे जे मुश्केली मां छे क्यारतियों मदद दी गुहार पण लगावी रहाँचे अफगानी विद्यार्तियों हाल भई ना ओठार है मामले सम्वधागा सोनाल जोड़ा है रहाँचे सिधा इम नी पासे जैशसी सोनाल अफगानी विद्यार्तियों हाल भई मां छे छों कही रहा आचे ते ओ जी, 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 मैं त्यारे FSL University खाते चुए, खासकरी ने FSL University मा अफगानिस्तान नी विद्यार्थी नी ओपन अभ्यास करी रही चे, ना त्यारे जे अफगानिस्तान नी परिस्तेती सामे आवी रही चे, अफगानिस्तान मा वस्ता लोको जे चे, ते तो भैवीत चेज पन सा सथे जहीं, भारत मा रही नेज अभयास करी रहाँ और जे अविद्यार्थी चे "...वड्यास करी रहाँ बीधान ने रहाँस खोले ंपनी साथरा आपनी साथे चेंपनी साथे आपनी ते अवान करी शोय स्वित्यार्थी ने's ते आपड़े तैहित ती है आप जब वहां पर थी तब क्या हालात थे मैं यहां से आर्ड और सेवन मन्स हूँ जब में वहां थी तो ऐसे ही टारगेट किलिंग होती रहती थी लेकिन वो चुपके वाली जैसे तालबान खुद इतनी इसहार नहीं करती कि यह टारगेट और यह किडने हम कर रहे हैं लेकिन वो अपनी टारगेट अपने जिनर साइट और के लिंग यंड किडनेपिंग देजस्ट किप दे एक अंटिनियसली बट उस वक्त इतना चाहता की यह जो टारगेट किलिंग ती यह किसी स्पेसिफिक पोपलेशन की नही थी जो हो रही ती तो सब के साथ और इती जै आप हो रही है वो तो बुरा सब के साथ होती है लेकिन वोमेंस के लिए वहाँ कोई सेफ़िटी कोई ऐसा कंफरमेशन नहीं है कि ये लोग सेफ रहेगा ये लोग दोबारा अपनी स्कूल यूनिवरस्टी जोइन करेगा और ये लोग दोबारा अपने काम में और गवर्नमें पर क्या हलात हैं? हाँ, हम तो रुस अपनी फैमली के साथ बात करती है जब से काबूल तालिबान के हाथों में रही है वो लोग बहुत डरी हुई है पहले तो लोग प्रोवेंसे से दूर जगा से काबूल में आती थे कि वो लोग ऐसे सुचती थी कि हम जो काबूल में आये वहाद सेफ होगा तालिबाह नहीं आएगा लेकिन अनफोरशनेटली इवन दे कुट कैप्चर काबूल सीटी सो पीपल वहाद कोई लोगों के पास कोई और रास्ता नहीं है जो लोग कवर्नमेंट में काम करती थी और कोई स्पेशल फोर्स और कोई कुछ भी काम करती थी तो तालिबान उन चीजों की खिलाफ थी इसलिए वो सब लोग अपनी खुद को गर में चुपाती रहती है और ज्यादा बाहर आने की कोशिश नहीं करती है जो खुद को तालोगों के सामने जाहिर नहीं करना चाहती है इसी तरह सब फैमलीज मेरी फैमली इवन मेरी माँ अपनी मेरी बाईयों को मेरी बेहन को उन लोगों को बाहर जाने नहीं देती है कि जब तक सिचुवेशन टिक नहीं होती है अफगानिस्ता एक्ट परिस्थथिकरी आपने साथे वाच्छित करी ओदू एक विधारती नी साइटा आज्या आप अभयास करे शे अधरी साथे आपने समय से यहां पर है और क्या परिस्तिती हैं अभी अफगानिसतन में आपका भी फैमिली वहां पे है किस तरह का सिचुएशन असेंस 2019 में यहां पे हो और पड़ाई कर रहे हो unfortunately when recently the politicians गप अफगानिस्तन इंफलीट थालीबन could get the control of the whole country and the situation is terrifying over there people are in fear especially women are really terrified of what will happen to them by Taliban as I talk to my friends mojib do so okay or family members kibakya holok bohat the dirty hair or they cannot get out of home even my sisters and my mom they say that they are only staying in home and they cannot even go out to get groceries they are they are afraid of Taliban my sisters are university students but they cannot go to university everywhere is closed so the situation is really bad and it's scary and Taliban's though they announced that they wouldn't harm people but no one could believe them because Taliban to pill it's a pata raya kated logo k kuham nai kariga lakin wish was nae yet Taliban kuper whoa be salp a little bit bohat bohat kia marissa um afghan look a soft but sorry look a mardia in my district they killed over 300 people including my father may my dad was killed by Taliban 20 years back and they destroyed the biggest city of Buddha in my hometown and they burned the houses and many more examples to give a baby look can't trust Taliban and the situation is is alarming and though so far they have not harmed obviously the public so much but still if they get the full control control of the government and the whole system they may repeat what they did 20 years back that is the biggest fear and the news there are horrible news also there are women who are saying that the Taliban force their daughters their unmarried daughters to marry their terrorists we could say and the unmarried woman below 45 if they are unmarried they should get married to Taliban terrorists it is very very horrifying for women and yesterday the one girl was shot by Taliban in a city in Jalalabad and nobody were allowed to pick up her dead body that is the situation the current situation in Afghanistan to say tonu kya ho check a haju gai kalish timne je phone par wat kari shay gai kalish timna jalalabad namno je shahar shaytya ek yooti ne jaher ma gori maari deva ma avi ane koina ma evi himmat tina sudi jay shakye kya tina sudi jay shakye kya tina maad karwa maathe panda tina sudi jay shakye tina hama na jim janaviyu kya 300 jitla loko nne taliban hoi marina kya hata including her father italy kya tina pita nupan e jay marina akwa ma avi hata taliban hoi hath hai italy kai shakai kya jay situation chhe bhoj kharaab chhe atyar afghanistanni paristhitiyo nne vidyarthi nne hojhe ayya bhani rehi chhe teo hajo pun bhaibit chhe chelo sawaal apne seima nne karishu asima aap yaha par hai aapka jo visa hai wo kapta ka hai aur agar visa khatam ho jata hai toh aap kya sushti hai kya kar sakti aap am avito meri visa ki ek saal baki hai am dhekta hai afghanistan ki situation kese hoti hai toh mujhe ab meri apne afghanistan se apne country sito boho di mohabbat or wojo countries ki love hoti hai wo i can't forget my country but if the situation goes like this i i really extremely afraid of go back there so if it got better of course until we have one year maybe in one year okay ab exhal hai meri pass exhal me jo kuch kuch bhi ho sakti hai afghanistan mein shayad accha ho jaye shayad government ye taliban ko afghanistan se bhaar nikalee lakin agar nahi huwa eisai taliban waha rehi hai toh shayad may saa wapas jane ki košish na karo shayad may aapni visa ko reniu karo dhekhte ho kya hoti hai toh ahata seima ane saaita je wo khae chhe ke howe teo akwaristan parat jawaan na thi maakta inkih je parisitiyat tiya raha saamii avi rahi chhe tebnoe visa khatam thawani parisititi jare aoshe tiyare timnye pan khabar na thi ke agar timnye bhavishya sunche pao itli temnei jaroor khabar chhe ke howe teo afghanistan bilkul parat jawaan na thi maakta ji ji jia barso nal samagra mahi tia apa badal to afghani vidyar thiyo hal bhai nao uthar hitar chhe ke teo eo ee howe parat afghanistan na thi jawaan na thi maakta inkihi